Hello learners, welcome to channel. तो पंचायती राज विभाग उत्तर प्रदेश ने पंचायत सहायक या फिर accountant cum data entry operator के 3544 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो 17 जनवरी से 2 फरवरी 2023 के बीच में आवेदन आपको करना होगा और ये आवेदन ऑफलाइन मोड में कंडक्ट कराया जाएगा। तो यहाँ पर नीचे ही आपको जो है फॉर्म मिल जाएगा इसी पीडीएफ में और जो है सभी पंचायत में कहाँ कहाँ पे कितनी वैकेंसीज हैं वो डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे नोटिफिकेशन सबसे पहले देख सकते हैं। तो ग्राम पंचायतों द्वारा आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना ग्राम पंचायत के सूचना पट एवं मुनादी द्वारा कराए जाने की अवधि चौदह जनवरी से सोलह जनवरी, फोर्टीन जनवरी से सोलह जनवरी 2023 के बीच में जो है ये आवेदन की सूचना दी जाएगी आपको अलग अलग न्यूज़पेपर या फिर ग्राम पंचायत के सूचना पत्र के द्वारा। उसके बाद जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय, विकास खंड कार्यालय एवं ग्राम पंचायत कार्यालय के आवेदन पत्र जमा करने की अवधि सत्रह जनवरी दो दो हज़ार तेईस से दो फरवरी दो हज़ार तेईस, यानी सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस से दो फरवरी दो हज़ार तेईस के बीच में आपको फॉर्म को फिल करके उसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं उसको अटैच करके आपको जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय, विकास खंड या फिर ग्राम पंचायत कार्यालय में आपको सबमिट करना होगा ऑफलाइन में, ठीक है, खुद जाके या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए। तीसरी, जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय एवं विकास खंड कार्यालय में प्राप्त आवेदन पत्रों को संबंधित ग्राम पंचायत को उपलब्ध कराने की अवधि तीन फरवरी से आठ फरवरी के बीच में। उसके बाद फिर ये जो प्रोसेस है कि उसको ये शॉर्ट लिस्टिंग की जाती है, उसके बाद जिलाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा परीक्षण होती है। उसके बाद जो ग्राम पंचायत द्वारा नियुक्ति पत्र निर्गत किए जाएंगे वो पच्चीस फरवरी से सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस के बीच में निर्गत कर दिए जाएंगे। तो सत्रह जनवरी से दो फरवरी के बीच में आपको जो है फॉर्म फिल करके आपको जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय, विकास खंड कार्यालय या फिर ग्राम पंचायत कार्यालय में सबमिट करना होगा और पच्चीस से सत्ताईस फरवरी के बीच में आपको जो है नियुक्ति पत्र निर्गत कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आवेदन की प्रक्रिया में निर्धारित आवेदन के प्रारूप पर समस्त सूचनाएं अंकित कर व्यक्तिगत रूप से अथवा रजिस्टर्ड डाक से अपनी ग्राम पंचायत, विकास खंड कार्यालय अथवा जिला पंचायत राज अधिकारी के कार्यालय में निर्धारित समयावधि में उपलब्ध कराया जाएगा। तो आपको सत्रह जनवरी से दो फरवरी के बीच में आपको जो है ये जो प्रपत्र है इसको फिल करके जो है आपको इसमें डॉक्यूमेंट्स अटैच करके अपने ग्राम पंचायत कार्यालय में सबमिट करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पंचायत सहायक accountant cum data entry operator. तो यहाँ पे आपको राइट साइड में फोटोग्राफ लपकाना होगा। उसके बाद फिर आवेदित ग्राम पंचायत और विकास खंड नाम आपको लिखना होगा, जनपद का नाम लिखना होगा। ये लिस्ट आपको नीचे इसी में अटैच है। आवेदक का नाम यानी आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, तीसरे पॉइंट में माताजी का नाम, चौथे में जन्मतिथि, हाई स्कूल के अंक पत्र के अनुसार यानी कि जो आपके टेंथ की मार्कशीट है उसमें जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसके अकॉर्डिंग यहाँ लिखना है। आयु, पांचवा पॉइंट है आयु एक जुलाई 2022 को आपकी एज क्या है वो आपको यहाँ पे बताना है। आप महिला हैं, पुरुष हैं, अन्य हैं, यानी कि जेंडर आपको बताना है। देन सातवां पॉइंट है श्रेणी, यानी कि अनुसूचित जाति, एस सी, एस टी, पिछड़ा, ओबीसी या फिर जनरल कैटेगरी के हैं। अस्थायी पता आपका परमानेंट एड्रेस। नौवां पत्र व्यवहार का पता यानी कि कम्युनिकेशन एड्रेस। दसवां मोबाइल नंबर आपका क्या है और ग्यारहवां शैक्षणिक योग्यता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाई स्कूल और इंटरमीडिएट, यहाँ पे जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो इंटरमीडिएट, यानी कि अगर आपने बारहवीं पास किसी भी बोर्ड से कर लिया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा, यानी कि आपको अपना जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे आप लिखेंगे उसका जो है मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी यहाँ पे आपको अटैच करनी होगी। क्लियर, सभी डिटेल्स आपको आईडी प्रूफ हो गया या फिर आधार कार्ड हो गया, आपका टेंथ ट्वेल्थ इनकी मार्कशीट को आपको यहाँ पर अटैच करना होगा। फिर यहाँ पे है बारह पॉइंट कार्य का अनुभव, तो वर्ष में अंकित करना यानी कि आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर नहीं है तो ज़ीरो लिख दीजिए या फिर नॉट एप्लीकेबल. तेरहवां है कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्ति के वारिसान के रूप में आवेदन किया जा रहा है, यानी कि क्या आपके पेरेंट्स की डेथ जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से हुई थी, हाँ या नहीं, आपको ये लिखना है। मृतक का नाम आपको अगर हुई है तो उसमें मृतक का नाम लिखना होगा। आवेदक का मृत से संबंध क्या है, पति है, पत्नी है, पुत्र है, अविवाहित पुत्री है, विधवा पुत्री है, विधवा माता है या फिर अविवाहित भाई है, अविवाहित बहन है, जिस पे भी है आपको उस पर टिक कर सकते हैं। मृत्यु की तिथि यानी कि जो कोविड नाइन्टीन में जिनकी मृत्यु हुई है उनकी कब हुई है वो डेट आपको यहाँ पे लगाना होगा और साथ ही साथ यहाँ पे रिपोर्ट भी आपको जो है संलग्न करना होगा। क्लियर। उसके बाद फिर घोषणा पत्र है यहाँ पर। फिर दाएं हाथ पे देखेंगे आवेदनकर्ता के हस्ताक्षर और दिनांक, दिनांक डालकर आपको अपना साइन करके इसको सबमिट करना होगा। फिर नीचे ही यहाँ पे देखिए प्राप्ति रसीद है, ग्राम पंचायत, विकासखंड, जिला पंचायत राज अधिकारी में अगर आप सबमिट करते हो तो आपको जो है वहाँ पर हस्ताक्षर और मुहर लगाकर आपको जो है ये रसीद भी दी जाएगी, यानी कि नीचे वाला पोर्शन आपको दे दिया जाएगा। तो ये जो प्रपत्र है इसको आप डाउनलोड करके इसको प्रिंट करके आपको जो है फिल करना है, इसमें डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना है और इसको जो है सत्रह जनवरी से दो फरवरी के बीच में अपने विकास खंड कार्यालय, ग्राम पंचायत कार्यालय, फिर जिला पंचायती राज अधिकारी कार्यालय में सबमिट करना होगा। क्लियर। तो यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे पूरी डिटेल दी गई है कि कहाँ पर किस डिवीज़न, किस डिस्ट्रिक्ट, किस ब्लॉक और किस ग्राम पंचायत में वैकेंसीज आई हैं। तो ये पूरी लिस्ट है। टोटल 92 पेज का ये पीडीएफ है, इसको आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, प्लस यहाँ पर जो सैलरी है वो नियरली 6000 के आसपास जो है वहाँ पे सैलरी दी जाती है पंचायत सहायक को। यहाँ पे पंचायत सहायक या accountant cum data entry operator होते हैं, इनकी सैलरी जो है पिछली बार छः हज़ार रुपये थी। आ गया है। Wish you all the best, keep watching.